Students welcome back to the channel. तो काफ़ी टाइम से हम लोग जिस चीज़ का इंतज़ार कर रहे थे वो अभी आ चुका है, लिंक एक्टिवेट हो चुका है PGIMER का। स्टूडेंट्स 10 अगस्त को एंट्रेंस एग्जाम होने वाला पैरामेडिकल कोर्सेज के लिए, वायरस पैरामेडिकल के लिए, एंड उसका जो एडमिट कार्ड है वो अनाउंस हो चुका है। स्टूडेंट्स मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आपको डाउनलोड करना है। सबसे पहले आपको आ जाना ऑफिशियल वेबसाइट पर, that is pgimer dot education dot in. यहाँ पर आने के बाद स्टूडेंट्स मैं आपको बता दूँ, एडमिट कार्ड तो बताऊँगी ही आपको, बट उससे पहले कि और इन्फॉर्मेशन ऑफिशियली जो है अभी शेयर की गई है। ऑफिशियली नोटिफिकेशन जो है PGIMER ने रिलीज़ किया है कि अभी जो है नेगेटिव मार्किंग को ऐड कर दिया गया स्टूडेंट्स। तो पहले मैं आपको जो है वो लेटर दिखा देती हूँ ऑफिशियल, जो कि यहाँ पर जो है रिलीज़ किया गया है, अभी आज ही रिलीज़ किया गया है फॉर the paramedical courses. यहाँ पर वो लेटर आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है because ये चेंजेस जो है अभी किए गए हैं। इन स-, ये इन्होंने बोल रखा है कि सभी कैंडिडेट्स को बताया जाता है जो भी कंप्यूटर बेस्ड सीबीटी जो देने वाले हैं 10 अगस्त को पैरामेडिकल के लिए, बीपीएच के लिए, तो वो यहाँ पर, अ, नोट कर ले बात कि एक क्लू को हमने ऐड कर दिया है as a part of selection process. ठीक है, क्लू नंबर 4.3 इन्होंने बोला है। एंड यहाँ पर जो है इन्होंने बहुत स्टूडेंट्स क्लू यहाँ पर क्या है, तो क्लू यहाँ पर यह है कि नेगेटिव मार्किंग को अभी ऐड कर दिया गया है। There will be the negative marking of tune 0.25 for the each wrong answer by the candidates in the MCQs. ठीक है, तो ये आप लोग देख सकते हैं आज ही जो है इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन को रिलीज़ किया गया है। तो अभी जो है 0.25 की जो नेगेटिव मार्किंग है उसका क्लू यहाँ पर ऐड कर दिया गया स्टूडेंट्स। तो चलो जान लेते हैं एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है। सबसे पहले pgimer dot education dot in official website पर आ जाना, आपको गूगल पे टाइप कर देना इसको, एज it is आप लोग पहुंच जाओगे, वरना आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल होगा, आप लोग वहां से भी जो है डायरेक्ट डाउनलोड कर पाओगे एडमिट कार्ड। तो आप लोग देख सकते हैं स्टूडेंट्स, सबसे पहले नोटिफिकेशन जो है यही है, that is for negative marking. And यहाँ पर जो है आपको फोर्थ नंबर पे नोटिफिकेशन दिख जाएगा for admit card link for the BSc paramedical and bachelor of public health BPH. ठीक है, यहाँ पर आपको आने के बाद जो है क्या करना है, click here to download the admit card, इस पर आपको क्लिक कर देना है स्टूडेंट्स। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोग देख पाएंगे कि अब एडमिट कार्ड के लिए जो है कैंडिडेट अभी डाउनलोड कर सकेंगे। यूज़र आईडी और आपको पासवर्ड फिल करना होगा स्टूडेंट्स। बट उससे पहले मैं आपको बोलूँगी कि आप लोग यहाँ पर क्या तो लैपटॉप से डाउनलोड करें या फिर यहाँ पर जो है थ्री डॉट्स पे क्लिक करके आप लोग डेस्कटॉप वर्जन ऑन कर ले, because अगर आप लोग ऐसे करेंगे तो यहाँ पर डाउनलोड नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पर जो है आपको यूज़र आईडी एंड पासवर्ड को फिल कर देना है। एंड यहाँ सो स्टूडेंट्स जब आप यूज़र आईडी और पासवर्ड यहाँ पर फिल कर देंगे एंड यहाँ पर जो कैप्चा है उसको फिल कर देंगे तो आपका एडमिट कार्ड जो है डाउनलोड हो जाएगा। आप लोग लॉगिन पे क्लिक कर दीजिएगा, एडमिट कार्ड आपका डाउनलोड हो जाएगा। स्टूडेंट्स आप लोग देख सकते हैं मैं डाउनलोड कर चुकी हूँ एडमिट कार्ड को, मैंने कुछ नहीं किया, यूज़र नेम और पासवर्ड फिल किया, एडमिट कार्ड डाउनलोड हो गया स्टूडेंट्स। ये यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन है one of the junior student की है, तो मैं उसकी यहाँ पर जो भी पर्सनल डिटेल्स है वो यहाँ पर लीक नहीं करूँगी, बट आपको बता देती हूँ क्या क्या इंस्ट्रक्शंस हैं। तो आप सभी को सबसे पहले तो कोविड यहाँ पर नाइनटीन की जो प्रोटोकॉल्स है उनको फॉलो करना होगा। जो भी कोविड नाइन्टीन सिम्टम्स रहेंगे उनको अलो नहीं किया जाएगा। एंड उसके साथ साथ जो है आपको फेस मास्क वगैरह वियर करना पड़ेगा, सोशल डिस्टेंसिंग आपको मेंटेन करनी पड़ेगी एंड आपका प्रॉपर गाइडलाइंस को फॉलो करना पड़ेगा। पचास एम एल की आपको ट्रांसपेरेंट बोतल आप लोग लेके जा सकते हैं सैनिटाइजर की, बट ये चीज़ें जो है लाइक मैं बोलूँगी कि आप अपनी सेफ्टी के लिए लेके जाएँ, चाहे वहाँ पर चेक हो या ना भी हो। उसके साथ साथ मैंडेटरी है कि आप लोग आरोग्य सेतु ऐप भी डाउनलोड कर लें, या आपकी जस्ट सेफ्टी के लिए स्टूडेंट्स। एंड यहाँ पर ऐसा नहीं है कि अगर आप लोग सैनिटाइज़र नहीं लेके जाएंगे तो आपको जो है लाइक वहाँ से निकाल दिया जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं। बट ये सेफ्टी के लिए आप लोग लेके जाइए। एंड यहाँ पर जो है आप थर्मामीटर वगैरह भी लेके जा सकते हैं, ठीक है। एंड यहाँ पर जो है आपका वहाँ पर टेम्परेचर चेक किया जाएगा, that is a very important thing. जिन भी कैंडिडेट का टेम्परेचर ज़्यादा होगा, ठीक है, ninety nine point one four से ज़्यादा होगा, उनको अलाउ नहीं किया जाएगा। तो अभी बात कर लेते हैं और क्या जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं। तो यहाँ पर जो है आपको एक कलर्ड प्रिंट आउट कॉपी लेके जानी है डाउनलोडेड एडमिट कार्ड की, recent passport size coloured photograph लेके जानी है। एंड उसके साथ साथ आपको स्टूडेंट्स आप सभी को बता दूं, जो भी इनएलिजिबल कैंडिडेट्स होंगे उनका यहाँ पर जो रहेगा उनको कैंसिल कर दिया जाएगा, उनका एडमिशन नहीं किया जाएगा। एंड यहाँ पर उसके साथ साथ आपको जो है in order to get entrance examination venue या फिर लैब कैंडिडेट यहाँ पर प्रिंट आउट आपको लेके जाना है, ओरिजिनल फोटो आईडी आपको लेके जानी है स्टूडेंट्स। मैंने जब बीएससी नर्सिंग के लिए हुआ था तब भी मैंने बताया था कि आपको एक जो है यहाँ पर गवर्नमेंट लाइक मैं बोलूँ कि एक जो है ओरिजिनल सर्टिफिकेट या फिर मैं बोलूँ कि एज ए एविडेंस आपको लेके जाना, चाहे Aadhaar card, PAN card, driving licence, इनमें से कोई आपको एक आइडेंटिटी प्रूफ लेके जाना है एडमिट कार्ड के लिए। बस दो ही चीज़ें आपको लेके जानी होगी। तीसरी चीज़ लेके जानी होगी that is recent passport size photographs आपको लेके जानी होगी। एंड यहाँ पर एडमिट कार्ड पे और क्या चीज़ें होनी चाहिए स्टूडेंट्स को, ये काफ़ी डाउट रहते हैं कि एडमिट कार्ड पे और यहाँ पर क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, किसके हमें साइन करवाने चाहिए। तो इन्विजिलेटर के साइन होने चाहिए स्टूडेंट्स। एंड उसके साथ साथ candidate copy will be retain by the candidate produce at the time of document. ऐसा कुछ नहीं कि किसी और के साइन यहाँ पर हमें करवाने पड़ेंगे, इन्विजिलेटर के आप सिर्फ साइन कराइए। एंड उसके साथ साथ all candidate appearing for the CBT not to bring water bottle, यहाँ पर आपको जो है वाटर बॉटल वगैरह नहीं लेके आनी है, वॉच वगैरह नहीं पहननी है, ठीक है। यहाँ पर लार्ज जो बटन्स हों जिस भी ड्रेस में वो आपको वियर नहीं करनी, इयरिंग्स आपको वियर नहीं करने, इलेक्ट्रॉनिक्स आपको वियर नहीं करने एग्जामिनेशन हॉल में। तो यहाँ पर ये आपकी भी सेफ्टी के लिए है, अगर आप लोग वियर नहीं कर करके जाएंगे इयरिंग्स वगैरह तो आपको वहाँ पर निकलवाए नहीं जाएंगे स्टूडेंट्स। तो इस बातों का आपको ध्यान रख लेना है। एंड किस टाइम पे आपको रिपोर्ट करना है मैं बता देती हूँ, नाइन ए एम पे आपको रिपोर्ट करना होगा स्टूडेंट्स दस अगस्त को। एंड यहाँ पर मैपिंग रहेगी जो स्टूडेंट्स की नोट भी डिस्प्लेड, यहाँ पर ये तो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। रफ सीट और जो, और जो पेन रहेगा वो प्रोवाइड किया जाएगा कैलकुलेशन के लिए। एंड यहाँ पर जो है टेस्ट के बाद जो है वो वापस भी ले लिया जाएगा आपसे, ठीक है। Questions answered and mark for review will be consider for evaluation. And जो भी कैंडिडेट यहाँ पर जो है Advice to locate their test centre and यहाँ पर एक दिन पहले आप लोग पहुँच सकते हैं। That is आपको यहाँ ये, ये चीज़ें तो खुद ही समझ लेनी चाहिए। एंड यहाँ पर और कुछ यहाँ पर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। आप लोग जो है कैंडिडेट जो है एडवाइस है कि रेगुलरली विजिट कर सकते हैं ऑफिशियल्स पे। एंड उसके साथ साथ आप लोग जो है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एंड यहाँ पर bring all the original degree certificate in your qualification experience all the time of joining आपको लेके जाना होगा। अभी आपको इसकी कोई भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर तो यही सब लेके जाना होगा, ठीक है। अगर आप सीसीटीवी में पकड़े जाएंगे नकल करते हुए तो आपको जो है एडमिशन रोक दिया जाएगा। तो ऐसी गलती आपको बिल्कुल भी नहीं करनी स्टूडेंट्स, ठीक है। तो ये हमने आपको बता दिया। एंड आप जो है सेल्फ डिक्लेरेशन भी कर सकते हैं यहाँ पर। ये चीज़ें ज़्यादा इतने इंपॉर्टेंट नहीं स्टूडेंट्स, मैंने आपको जो बता दिया that is आपको क्या क्या प्रोटोकॉल्स यहाँ पर फॉलो करनी है, ठीक है। तो वही बातें थी मेनली। आप लोग इतना फिल करेंगे तो आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ऐसी लगातार अपडेट्स और इन्फॉर्मेशन पाने के लिए मिलेंगे नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, नेक्स्ट न्यू वीडियो के साथ। Thank you.
सभी को वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट्स हो तो आप लोग डाउट सेक्शन में मतलब कमेंट सेक्शन में आप लोग मेंशन कर सकते हैं। एडमिट कार्ड से रिलेटेड या फिर किसी का एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा हो तो आप लोग इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट भी कर सकते हैं स्टूडेंट्स। उसके साथ साथ क्रैश कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं तनु फोगाट वाले चैनल पे, that is totally free. मिलेंगे एक नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thank you.